कि अभी एक विवाद आगया तो उस विवाद बनी जाना चाहता है जो वो हज का सबसीडी खतम हुई तो कुम्मेले का विश्याय आगया कुम्मेला हम सब जानते हैं कुम्मेला कितने साल में एक बार पढ़ता है 12 साल में 12 साल में एक बार क्यों पढ़ता है क्योंकि वो जुपिटर की साइकल पर आधारी तो ब्रहस्पत ग्रहे हर 12 वर्ष के बाद अपना एक चक्कर पूरा करके उसी राशी में दुबारा आता है इसलिए कुम्ब मेला 12 वर्ष में एक बार पढ़ता है हजारों सालों से चला आ रहा है ठीक है तो इसका अधा हमको पता था ना कि ब्रेस्पत की साइकल 12 साल की है इनको तो अभी 100 साल पहले पता चला कि वरेस्पत की साइक्ल 12 साल की है और उसके बाद हमको समझा जिया जाता है नहीं साव हम अंसाइंटिफिक थे अब आप एक और बड़ी मज़धार बात देख लीजे सूरिक रहन और चंद रहन पड़ता है तो उसका डेट और टाइम कौन ते करता है सरकार गोशना करती है ना टीवी पे आता है रेडियो पे आता है अखबार में आता है किस बेस पे आता है नासा की फिजिकल अब्जर्बेटरी बताती है यह फ़ना तारिक को इतने बचके इतने मिनट पे सूर ग्रहन या चंदर ग्रहन पड़ेगा सुलार इकलिपस और लुनर इकलिपस मगर यह बताईए उन्नी सो पचास से पहले तो नासा की अब्जर्बेटरी नहीं थी 1900 में मैक्स प्लाइंग साइंटिस्ट हुए जिन्होंने लाइट की क्वांटम की थिवरी दी फोटॉंस वाली उससे पहले प्रोगेशन आफ लाइट ही नहीं पता था 1897 में जेजे टॉंसन एलेक्ट्रॉं खोजा उससे पहले आप मानते थे एटम अंडिविजिबिल है और 1633 में आप ये कहते थे गैलीलियों को फासी दे रहे थे इस बात के लिए कि उसने कहा सन रिवॉल्स राउंड दार्थ गलत है तो भाईया आप 380 साल चलके जहां पहुँचे हैं हमारा पंचान तो युदिष्टिर के जमाने से एज़िटिस चला रहा एक क्या मतलब ये लॉजिक नहीं है ये तो साइंटिफिक फिर भी हमें समझाया जाता है कि साथ जो हमने सोचा उसम हम अंसाइंटिफिक थे हम गलत थे बड़ी मज़दार बात है इने स्पैन अफ लिविंग जनलेशन पचास साल में देखे ये जो अर्वन अकसल से उन्होंने हमारे दिमागों में क्या-क्या भरा और फैक्त क्या था पचास साल पहले जिस चीज का मजाक उड़ाया गया वो चीज आज ठीक उसके उलट हो पचास साल पहले कहते थे अगर आगर यार यार ये अगर खेती करनी है तो मेकनाईस फॉर्मिंग केमिकल न फटिलाइजर यूज करो गाय के गोबर से कोई खेती होती आदमी चांतर पहूँगanges तुम गाय के गोबर पर पढ़े हो आज नहीं नहीं ओर गेनिक फॉर्मिंग पचास साल पहले क्या कहते थे अरे भाई ये जड़ी बूटी और फल पत्ती खाने से कोई इलाज होता है नीम हकीम खत्रा है जान खाना है तो नई दवाएं खाओ क्लोसीन, मेटासीन, टेरामाईसीन आज आप क्या कहते हैं? ने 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 चैमिकल नहीं, हर्बन मेडिसीन की तरफ जाओ ठीक? आज से केवल पचास साल पहले आप ये कहते थे, जब हम कहते थे पेडों की रक्षा करो, जंगल की रक्षा करो, पहाड की रक्षा करो कहते हैं, दिस इस दे रिमिनिसंस अफ ए प्रिमिटिव ट्राइबल सिविलाइजेशन आज, उन्निस सो बान नवे के रियर डिजनेरों से लेके दो हजार नो के कोपन हेगन से लेके दो हजार सोला के परिश तक, आप कहते हैं नेचर फ्रिंडी डिवलप्मेंट करो भाईया, सब कुछ उलगता जा रहा है जो हमने कहा, जिसका आपने मजाख उड़ाया वो सब कुछ सही होता जा रहा, अब मैं एक और बात कहूंगा जिसका कि बहुत मजाख उड़ाया गया, शायद हम लोग कभी ध्यान नहीं देते भारत में ये कहा जाता था कि ज्यान प्राप्त करना है तो ध्यान लगाओ संत्मात्मा जाके गूफा में ध्यान लगा देते पीर फकीर जाके, कहते थे तो इलहाम हो जाएगा लोग कहते हैं, क्या बेवकूफ है, जाके ध्यान लगाए हो ज्यान प्राप्त हो गया अब पचास सालवार में आप से पूछता हूँ आपको नियॉर्क टाइम्स अगबार पढ़ना है तो दो रास्ते एक, यहाँ से दिल्ली से नियॉर्की फाइट पकड़ी है 16-22 गंटे लगेंगे, depending upon your flight और आज का एक बार कल पढ़िए और दूसरा है, कि मोबाइल पर डाउनलोड करिए, खट से और पढ़िए क्यों, आपके हाथ में डिवाइस है, जिसने डिवाइस बनाई, उसने सौफ़वेर भी बनाया और जिसने सौफ़वेर बनाया, उसने सपोर्टिंग नेटवर्क भी बनाया उसी ढंग से हमारा शरीर एक डिवाइस है, तो इसके अंदर मन बुतिचे तहंकार और कॉंशेस नेस एक सौफ़वेर है और उसका कनेक्टिंग नेटवर्क भी है, बस नेटवर्क से कनेक्ट होना है और सब डाउंडोड है और अंत में मैं एक उधारण दूँँगा, सब कुछ कहा जाता था कि पैसे के कारण सोचन हुआ, इसलिए खड़े हो जाओ, लोगों के साथ भिड़ जाओ तो हमारे हाँ परंपरा में त्याग का महत्तु था, हम आपसे पूछें, दो राजा बताईए जो सबसे बड़े महान माने गए भारती संस्कृति में, राजा राम और राजा हरिच्चन, दोनों इसलिए कि त्याग किया, इसलिए नहीं कि बला-बला इलाका एलेक्जिंडर देने वाले थे, उनके पास भगवान राम की एक मूर्ति थी, काशी नरेश उनके पास गए, कहा जाता था इतनी सिध्ध मूर्ति है, आप करपिया इसे मुझे दे दीजे, ऐसी मूर्ति राजा के पास होनी चाहिए, राजभवन में, ना कि इस मूर्ति के वेट का दस गुन रैदास जी, आज जोपड़ी में रह रहे हैं, इसमें जितना सोना आ सकता हो नीचे से उपर तर, उतना भर लीजिए, उतना मैं आपको देने को तयार हूँ, तो एक बार उनकी पत्नी का मनाया कि वह ऐसा बढ़ी ओफर नहीं मिलेगा, अब हमें इसके विचार कर लेना चा रैदास जी क्या थे? वो जूते बनाते थे, आज की परिभाशा के नुसार दलित थे, अब आप आईए, संथ कबीर जुलाहा थे, आज की परिभाशा के नुसार OBC, जब उन्होंने, उनके बेटे ने भगवान के भजन के वज़ा पैसा कमाना शुरू किया, तो कबीर ने क अब आप आईए, मीरा भाई, राज परिवार की थी, आज के हिसाब से, फॉर्वर्ड, और उन्होंने क्या कहा, पायो जी मैंने राम और अतन धन पायो, और जनम जनम की पूजी पाई, बाकी सबें लुटाए, उन्होंने भी पैसे की तरफ में गया, और अंत में, ये सब एक ही कंटेम्प्रेरिय है, तुलसी दास, जन्होंने राम चरित मानस लिखी, वो ब्रामन्ट थे, फॉर्वर्ड, आज के जमाने के साब से, कहा जाता, अकबर उनके पास गए, अकबर ने कहा, कि आप हमारे दर्बार में आकर, इस्थान ग्रहन करिए, हम आपको साथ हजार की मनसबदारी देंगे, उस जमाने मनसबदारी एक रैंक होती थी, तो जैसे 40,000 की मनसबदारी वस मैक्सिमम, 60,000 का मतलब हुआ कि राजा के बाद सबसे बड़ा स्टेटर साब का होगा, तुलसी ने का जवाब दिया, हम तो सेवक राम के, हियो धर्यो दर्बार, हमारे तो सोशन किया गया, कैपलिजम किया गया, अगर माक्स ने कहा धरम एक अफीम है, जो गरीबों को पिला दी जाती है, ताकि अमीर उस पर हुकूमत करता रहे, पर यहां ऐसा नहीं था, मैंने दिखाया, समाज का निचला वर्ग हो, मध्यम वर्ग हो, उच्च वर्ग हो, राज क करने वाला वर्गो सबने कहा, जो त्याक करेगा, वो महान होगा, इसलिए हमारे महत्मा गांधी महान हुए, ना कि प्रधान मंतरी रहने वाले नहरु महान, तो इसलिए मैं अंत्में यह कहूंगा, आप सभी लोगों से, कि यह जो मायावी रावन, साधू का वेश बना के आता है, सुख्ष मुद्रश्ट से इसको समझिए, और आश्वस्त रहिए, कि वो चाहें कितना भी मायावी हो, अंत्में विजय हमारी ही होगी, क्योंकि हम आज दुनिया के यंगेस्ट नेशन हैं, जैसा आभी नलपजी ने कहा न, कि वह पीपल ला हम सबसे युवा देश और सबसे प्राचीन सपिता है, वी आर यंगेस्ट नेशन और ओल्डेस्ट सिवराजेशन, तो एक गौरवशाली हमारा भूत काल है, और एक शांदार भविश्य है, जो हमारी प्रतिक्षा कर रहा है, बिच के इस माया के प्रपंचों को से हम बचे रहें, तो कहीं कोई संदे नहीं है, एक पंक्ति कहकर समाप्त करूंगा, कि गौरवशाली था भूत भविश्य धी महान है, अगर समाले आप उसे जो वरतमान है.